हाँ बाईगो नए चेंज इस्टूडेंट वीजा में है उसकोर मैं दूसरे को भी विलोगर्स को फॉलो करता हूँ वो तास पास देखता हूँ नो मुझे थोड़ा इडिया लगता है यह क्या हो रहा है बाई स्टूडेंट वर्ड में तो जिस तरह से देखा है भी मार्च में बहुत नए चेंजेज आए स्टूडेंट वीजा को रिलेटेट तो मैं सचाज उससे बारे में थोड़ी सी बात करते है अपने तूबा होगी है यहां पर मेलबन में वैसे ही थोड़ा था क्लावडी सा वेदर हो रहा है एले जाएंगे थोड़ी एक्सरसाइस करेंगे जिम करेंगे और साथने बात भी करेंगे तो या एक-एक स्पेसिफिक डीटेल मैं ना जाते हुए अगर में और रूल्स और चेंजिस की बात करूं तो मेरे हिसाब से थे वेरी गुड गुड इन दे सेंस यार अगर तुम उन स्टुडेंट में से हो जिन्होंने कुछ प्लान नहीं किया और बस डेस्परेशन और बस कुई पी सस्ते से कॉर्समे डिशन लेलो और जिससे वहां पोग जाओ और पैसे बनाने की कोशिश करो तो वह आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा लेकिन at the same time जो जो जन्वन स्टुडेंट से जो जन्वन पढ़ाई करने के लिए आने चाते थे जो अस्ट्रेलिया में रहना भी चाहते हैं, उनके लिए भी भी कोई ज्यादा चेंज़ेस नहीं हों है, अभी तक क्या होथा था, क्षुटस को इंडिया में पता ही नहीं होता है , बस ना है जाना है बस हैं तंक कर anisya रंगी कॉस में नहीं पता है अब यह क्या होता है कुछ पर लो हो वह कर ले ले थी कि हम कोच अईडिया नहीं हमारा कि Destra तुम आओ यहां पढ़ो, हमारी पंट्री को कॉंट्रिब्यूट करो, लेकिन जो जनुवन लोग यह करना चाहरे वह आएंगे, वह नहीं चाहरे कि लोग आ रहे हैं स्टुडेंट के विजा के नाम पर और अलग लग तरह काम कर रहे हैं, पैसा बना रहे हैं, पढ़ाई ही कर तो आपको वह एक्जाम्स वगरा के 0.5 में कोई डिफरेंस आना नहीं चाहिए, एलिजिबिलिटी के लिए, एट लीस्ट अब यह तुमको जो नए जो क्राइरिय आया उसके हिसाब से, जिससे आप से बता रहे थे कि वह तू दिफाइन वेल कि तुम क्यों आ रहे हो, और क योः पढ़ना चाहते हो, तुमारा स्टेडी का प्लान क्या है, तो इससे अच्छी यह चीज होगी मेरे हिसाप से के, अटलीस अब स्टुडेंट को थोड़ा फोकस करना पड़ेगा, हाँ तो अच्छी चीज है होगी कि स्टुडेंट को अब एटलीस थोड़ा फोकस करना तो बाइव मैं बतारा था कि जो पहला जो मेन फोकस से जो चेंज वह रहा है तुडैंट्स के लिए पहले जी टी का आपको ऐस्टेंट बना परता है जी टी की जो डीटेल लाने पड़ेती अब जैनुवन स्टूडेंट मतलब आपको मोर डीटेल में बताल का यहां पर वीज तो वो आराम से उन questions का answer दे सकता, अपनी genuine reason बता सकता है, अभी तक क्या होता था, students को कुछ पता नहीं होता था, क्या करना है, agents बताते थे उनको कुछ सा course पढ़ना, उस basis पर आते थे, it was wrong all along यार, तुम इतना बैसा लगा कि या study करने आ रहे हो, अगर तुमको वही decide नहीं कि तुमको क्या पढ़ना और क्यों पढ़ना है, at least government के push है, बच्चों को थोड़ा सा मतलब ऐसा रहेगा कि उनको focus करना पड़ेगा कि नहीं है, मुझे करना है, तो मुझे क्यों करना है, they have to put some emphasis, थोड़ा दिमाग लगाएंगे, अच्छा course उस करेंगे अपने लिए, ठीक है यह तो एक first change आया है, दूसरा चींज आया है, दूसरा चींज आया है, दूसरा चींज आया है, दूसरा चींज रिलिटे तो आपकी जो English की जो IELTS exam देना परती थी, पहले जो आप 6.5 बैंड में गाम अचा था ता उसको ने 0.5.5 बढ़ा दिया है, तो बहुत बहुत बढ लेक्चर समझ में आना चींज, टूटर समझ में आना चींज, अगर आपको समझी नहीं आ रहा, आप सिर्पुडेंट आगए यहां पे जरे इन कोर्स की वेंचुली फेल, ऐसा कुछ नहीं की गवर्णमने स्पेशल तूम को ना आने के लिए इस रिक्वार्मेंट लगाई कि अभी तक जो अप्लिकेशन होती थी, इनको अभी कोई हाई रही है तो थोड़ा सा चेकिंग रिग्रसली करेंगे, जिसलिकि अगर आपको मास्टर कोर्स करने आया हूँ, आपने ग्रैजूट की इंडिया की डिग्री लगाई है, तो जिल मेक शोर कि वो डिग्री प्रॉ जिनको से काम करना पैसा करना है, उन लोगों के लिए सबसे आजा दिकता हूँ, लेकिन कोई जेंट्वन सुडेंट हमेशा से जो पढ़ना आना चाहरा था, उसके लिए फिर भी प्रॉपर अपॉर्पॉर्टी मुझे लगता है, और इन रूल्स की वज़ा से वह थोड़ा बाहर आगे, हाँ तो भाईयो, जो लास में कंडिशन उस वीजा में जो लगी थी हो, जो मुझे सबसे में लगती है, वो कि वो नो फर्दर स्टे वाली कंडिशन, क्योंकि अभी तक क्या होता था ना, सारी जो तुमारी लाइफ डिपेंड होती थी, कि तुम यहां पर स्ट उसके बाद में तुम टियार अप्लाई करो, या तुमारा एक्स्टेंड करो कुछ और स्टेडी वगरा को, लेकिन जो नो फर्दर कंडिशन है बड़ी बेकार होती है, तुमारा वीजा खतम होने के बाद में, यू कैनाट स्टे, दूसरा वीजा अप्लाई नहीं कर सकते हो तुमारा वापस बाहर जाना रहेगा, यूजुली ये नो फर्दर कंडिशन जो है, विजिटर वीजा वगरा पर लगाई जाती थी, जो विजिटर आपे थे, ताकि ऐसा नहीं कि तुम विजिटर वीजा पर आओ, फिर कोई भी दूसरा वीजा लगा और एक्स्टे, अब जो स्टुडेंट्स के लिए, जो स्टुडेंट्स का वीजा इनको लगेगा कि इन जन्वन है, उनके लिए नो फर्दर स्टेडी कंडिशन लगा दें, अगर तुम ऐसा कोई कोई कोर्स पंडने जा रहे हो, जिससे की आउस्ट्रिल में आकि कोई स्किल आप भी बढ़ने र लेकिन मुझे लगता है कि अस्टुडेंट्स आने के लिए बंद नहीं किया है, कि अब जो स्टुडेंट्स आ रहे हैं वो जैन्वन ही आ रहे हैं, अभी तक क्या हुआ था, मेरे ख्याल से पिछले साल भी कवी सारे ऐसे केसे आया थी कि एजंस ने फ्रॉड के बेजा था, उससे के यार कंट्री का अफकोर्स पुरा जो बैलेंस है वो बिगरता है, जो जन्वन रीजन से जो स्टुडेंट आने चाहिए, जो स्किल्स उनको कंट्री में चाहिए, वो आनी पारी थी, जिनके फाइनेशल अप्रूव नहीं थे उनको भीज दिया जा रहा था, जिनको चाह रहे हो, leading to a migration, या आपको बाद में migrate होना है, अच्छी स्टडी कर सकते हो, अच्छा जन्वन कोर्स चूस कर सकते हो, इन चेंजस में ऐसा कुछ भी नहीं आया कि, विच मेक्स यू इनलिजेबल, अगर आपका प्लान था कि आप पहले ही इनलिजेबल क्राइटेरिया मे और स्टूडेंट के पातवे से आना चारे थे, तो वो अब आपके लिए difficult हो जाएगा, मेरे हिसाब से तो जो जैन्वन स्टूडेंट से उनके लिए एक अच्छा learning lesson है, learning curve भी है, क्या होगा ना, अभी स्टूडेंट क्या होता तक 12 के बाद से सारी चीज़े बिगर करते है अभी उनको पता है तो उनको अपना कोर्स सारी प्लानिंग थोड़ा पहले से स्टार्ट करना पड़ेगा, जो अभी तक स्टूडेंट करते भी नहीं थे, 12 के बाद जैसे मैं कौन सा कोर्स चूज़ करूँ, यार हम थोड़ी बता सकते हैं आपको कौन सा कोर्स चूज़ कर रहा हूं, यार मुझे ऐसी स्टूड़ी करना है, और वह सारी प्लानिंग अच्छी से होगी, फाइनेशल भी थोड़ा सा पहले से लोग प्रिपेर अपने प्लान करेंगे, अप्लिकेशन को थोड़ा जन्वन नी प्लान करेंगे, ठीके, अप्लिकेशन में जो रिजन अब भी प्रॉपर रास्ता है, जहां तक सवाल है इंग्लिश लैंग्वेज की रिक्वार्मेंट्स बनने का, भाई अब यह 5.5 की इंग्लिश लैंग्वेज कब से थी, आप रिमेंबर मेरे टाइम से थी, 2006 में जम में आया था, तो 5.5 रिक्वार्मेंट होती थी, 2006 और 1.5 नहीं ला सके आज की तारीक में हर बच्चे को इंग्लिश एती ही इंटरनेट के थी, इस चीज के थरू इस चीज के थरू उस चीज के थरू उस चीज के कॉलेजमें नॉमल भी आचकल इंडिया में एंग्लिश कम पहोती जाती है, तो आपको उतनी तो प्रॉप होनी झ पर एक minimum requirement के हिसाफ साफ को इतनी तो English आनी चीए मुझे लगता आज की तारीक में तो इंडिया में बहुत English बोली जाती है mostly लोग समझते तो ही है बुलने की प्रेक्टिस करें तो बोलना भी अचीज ज़कर सब्सक्राइब तो I don't think that should be a bigger issue बस एक ही मुझे जो में नीशी लग रहा वो no further stay condition वाला तो उसके लिए आपको थोड़ी सी better planning करनी पड़ेगी making sure कि यार आप ऐसा course चूज कर रहे हो जो आपको personally भी fit हो रहा है आप ऐसा course चूज कर रहे हो जो अस्किल्स की भी जरुवत है मैं आप आपका दिखाओ कि हाने वाले टाइम में मैं रहना चाहता हूं यहां पर मैं इस skill को पढ़के ऑस्ट्रेल की country में help करना चाहता हूं तो फिर आपको condition नी लगाएंगे वो भी तुम genuine skill वाली पढ़ रहे हो करना पड़ेंगे यह सारा जो changes है और आपको पहले से थोड़ा प्रिप्लान करना पड़ेगा आपको course वगेरा और PR का job का पाथ है और थोड़ा सा बत चेकी restricted होगा जो genuine लोगे उनको कभी application के मनाई नी होगा यह सब इसलिए कि आ है कि पिछले कुछ सालों में जो एजेंटों ने भसड मचा रही थी इन genuine students को भेज रखा था और सारा यहां पे इतना issues किया था वह सारा आप clutter हड़ जाएगा इतना demotivate मत हो जिनकी इनको genuine जगए तो hopefully आपको मज़ा होगा थोड़ा मते बात जानके अगर कोई questions वगेरा हो आपके specific यह मत डालना कि मेरा इतना question आया मेरा इतना exam में आया तो में क्या करूं पर इन general में अपना experience शेयर कर सकते तो let me know अगर कोई questions वगेरा आपके तो comments नहीं otherwise I'll see you next time बा आपके तो